हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम बिट्टू तिवारी है और आज के इस वीडियो में हम जो है स्टडी करेंगे strum liouville problem, जो कि एक बाउंड्री वैल्यू प्रॉब्लम होती है। और यहाँ पे इस क्वेश्चन को हम कैसे सॉल्व करेंगे ये चीज़ें हम सीखने वाले हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, यदि आप चैनल पे पहली बार आए हैं या फिर चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और वीडियो के अंत तक बने रहिएगा ताकि आपको strum liouville boundary value problem से रिलेटेड कोई भी समस्या नहीं आनी। ठीक है, और बात यहाँ पे करते हैं strum Liouville boundary value problem की। अब जब आपके सामने strum liouville से क्वेश्चन को सोल्व करना होगा, इसका मतलब यहाँ पे इसका मेन पर्पज ये होता है कि यहाँ पे जो इसका सोल्यूशन होता है, सोल्यूशन हमें जो है नॉन ट्रिवियल निकालना होता है। क्या है? नॉन ट्रिवियल सोल्यूशन यहाँ पे चाहिए होता है। ठीक है, अब नॉन ट्रिवियल सोल्यूशन चाहने के लिए यहाँ पे तीन कंडीशन होती है। एक तो हम लेते हैं कि जो आइगन वैल्यू इसकी तीन कंडीशन तीन नेचर को शो करती है। पहला तो ये कि ये ग्रेटर देन जीरो हो जाए इसकी आइगन वैल्यू, दूसरी ये कि यहाँ पे वो लेस देन जीरो भी हो सकती है और ये इक्वल्स टू जीरो भी हो सकती है। ठीक है, रियल नंबर के अकॉर्डिंग हमने यहाँ पे तीन चीज़ें यहाँ पे डिस्कस करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे क्वेश्चन के माध्यम में हम से हम जो है चीज़ों को समझने की कोशिश करते हैं। ठीक है, अगर एक दो क्वेश्चन हम स्टडी कर लेंगे तो जो हमारा strum liouville boundary value problem है किस तरीके से सोल्व किया जाता है स्टूडेंट्स, इन सब चीज़ों के जो डाउट्स हैं आपके वो क्लियर हो जाएंगे। ठीक है, सबसे पहली बात तो यहाँ पे आपने सीख ली कि जो यहाँ पे strum liouville boundary value problem होती है इसका मेन पर्पज होता है कि हमें non trivial solution find out करना। तीन केसेस यहाँ पे अराइव होते हैं, एक जो है lambda is equals to zero, दूसरा केस हमारा lambda is greater than zero, तीसरा जो केस है वो lambda is less than zero. और यहाँ पे किसी भी वैल्यू को तीन चीज़ों में ही डिवाइड कर किया जा सकता है, या तो वो वैल्यू ग्रेटर देन जीरो होगी, या तो वो वैल्यू लेस देन जीरो होगी, या तो वो वैल्यू जीरो होगी। तीन कंडीशन के अंदर यहाँ पे डिवाइड किया जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे जो है आपसे जब भी पूछा जाएगा कि कैरेक्टरिस्टिक सॉरी कैरेक्टरिस्टिक वैल्यू और कैरेक्टरिस्टिक फंक्शन या फिर आइगन वैल्यू आइगन फंक्शन किसका निकालना है, फॉलोइंग strum liouville problem का। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन देख लेते हैं सबसे पहले, फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन होगा उसका हम डिस्कशन करेंगे। ठीक है, देखिए यहाँ पे हमने जो है इसको राइट भी कर लिया है ताकि हमें सिर्फ समझाना पड़े। ठीक है, तो यहाँ पे जो है एक प्रॉब्लम दी गई है d two y by d x two plus lambda into y is equals to zero, और ये कंडीशन दी गई है y zero is equals to zero और y pi is equals to zero. ठीक है, अब यहाँ पे तीन केसेस, पहला केस यहाँ पे होगा lambda is equals to zero. ठीक है, और यहाँ पे जो है जब यहाँ पे lambda is equals to zero हम इक्वेशन नंबर फर्स्ट में पुट करेंगे तो ये इक्वेशन रिड्यूस होके क्या होगा, ये हमारा हो जाएगा d two y upon d x two is equals to zero, ठीक है, ये हो जाएगा। और यहाँ पे एक्सिलरी इक्वेशन यदि हम देखें तो ये हो जाएगा d square is equals to zero, ठीक है। तो यहाँ से d square is equals to zero और यहाँ पे d is equals to zero zero, यहाँ पे हम यम इसलिए नहीं ले रहे हैं ताकि यहाँ पे अभी जो है बाद में लैम्डा जब ग्रेटर देन जीरो लेंगे तो वहाँ से lambda is equals to m square हम लेंगे, जहाँ पे एम हमारी नॉन जीरो वैल्यू रहेगी, ठीक है। तो स्टूडेंट्स समझते जाइए, वन बाई वन हम समझाने की आपको कोशिश करते हैं, ठीक है। और हमारा ये दावा है कि इस वीडियो को देखने के बाद strum liouville problem को सॉल्व करने में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, किसी भी क्वेश्चन को आप सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। और मकसद ये होगा इस क्वेश्चन का, इस प्रॉब्लम का, कि हमें नॉन ट्रिवियल सोल्यूशन निकालना है, ठीक है। ओके, तो यहाँ से जो है y x is equals to हमें मिल गया सी वन प्लस का सी टू एक्स, ये हमारा बन गया इक्वेशन नंबर सेकंड। अब यहाँ पे कंडीशन दी गई है, जो यही ऊपर कंडीशन दी है उसको हमने अप्लाई कर दिया है। अब कंडीशन अप्लाई क्यों करते हैं, ताकि हम सी वन सी टू की वैल्यू निकाल सकें और सोल्यूशन को देख सकें कि ये ट्रिवियल सोल्यूशन मिल रहा है या फिर नॉन ट्रिवियल मिल रहा है। अगर ट्रिवियल मिलेगा तो वो केस हमारा मीनिंगलेस हो जाएगा, ठीक है, उससे हमारा कोई लेना देना नहीं रहेगा। सिर्फ हम ये चेक करेंगे कि लैम्डा is equals to zero पे क्या इसका नॉन ट्रिवियल सोल्यूशन मिल रहा है। नॉन ट्रिवियल सोल्यूशन होगा तो उसकी जो आइगन वैल्यू होगी lambda is equals to zero, ये हमारी जो है आइगन वैल्यू हो जाएगी, ठीक है। और जब यहाँ पे नॉन ट्रिवियल सोल्यूशन होगा तभी वो हमारी आइगन वैल्यू भी बनेगी, ओके। तो यहाँ पे जो है इस तरीके से कंडीशन अप्लाई करेंगे, y zero is equals to zero, तो यहाँ से सी वन की वैल्यू जीरो आ गई, y pi is equals to zero, यहाँ से सी टू और into pi is equals to zero. तो यहाँ पे क्लियरली आपको पता है कि दो नंबरों की प्रोडक्ट आपको यदि जीरो दी गई है, या तो पहला मेंबर जीरो है या तो दूसरा नंबर जीरो है, ठीक है। तो क्लियरली ये हमें पता है कि पाई की value three point one four something that होती है, तो यहाँ पे पाई तो हमारा जीरो होगा नहीं, पाई जीरो नहीं होगा, इसका मतलब जो सी टू है यही जीरो होगा, ठीक है। दोनों में से किसी को तो जीरो होना होगा, दैट मीन्स सी टू की मजबूरी है इसे ही जो जीरो होना होगा, ठीक है। तो यहाँ से clearly y x is equals to zero मिल रहा है, y x is equals to zero हमारा कैसा सोल्यूशन होता है, ट्रिवियल सोल्यूशन होता है, ठीक है। अब दूसरे केस पे आ जाते हैं, दूसरा केस हम डिस्कस करते हैं, केस नंबर सेकंड। देखिए केस नंबर सेकंड क्या कहता है। केस नंबर सेकंड में हमने लिया कि लैम्डा is equals to, अगर मान लीजिए कि वो जीरो से बड़ा हो जाए, ठीक है, तो यहाँ पे लैम्डा is equals to हमने एम स्क्वायर सपोज किया है और यहाँ पे जो एम है वो नोट इक्वल्स टू जीरो है, ठीक है। तो जो यहाँ पे d two y by d x two plus lambda into y is equals to zero था, उसी इक्वेशन में lambda is equals to m square हमने पुट किया और इसका एक्सिलरी इक्वेशन जब निकाला तो ये हो जाएगा d square plus m square is equals to zero, ठीक है। तो d square is equals to minus m square, d is equals to plus minus iota m, okay. तो यहाँ से जो इसका सोल्यूशन होगा, अब यहाँ पे जो है इमेजिनरी रूट इसके आ रहे हैं, तो यहाँ से इसका जो सोल्यूशन होगा c one cos m x plus c two sine m x, ठीक है। इसको हमने इक्वेशन नंबर थर्ड बना लिया है। और यहाँ पे जो कंडीशन ऊपर दी गई थी y zero is equals to zero और y pi is equals to zero, वो कंडीशन हम क्या करेंगे, पुट करेंगे। और वो कंडीशन पुट करने के बाद यहाँ से हम जो है सी वन सी टू की वैल्यू आसानी से निकाल सकते हैं, ठीक है। जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे हमने लिख दिया है।
अब y zero is equal to जब हमने जीरो रखा तो c one is equal to हमें जीरो मिल गया। Clearly y pi is equal to zero रखा तो यहाँ से जो है क्या है, y pi is equal to zero, इसका मतलब ये है कि y की वैल्यू जीरो है, x की वैल्यू आप पाई रखिए, ठीक है। तो ऐसा जब आप करेंगे तो यहाँ से हो जाएगा c two sine m pi is equal to zero. अब क्लियरली दो नंबर की प्रोडक्ट जीरो, या तो पहला मेंबर जीरो या तो दूसरा मेंबर जीरो है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है c two not equals to zero होगा और sine m pi is equals to zero, यहाँ से हमें एम और एन की वैल्यू, एम और एन के बीच में रिलेशन मिल जाएगा, ठीक है। Sine m sine n theta is equals to sine alpha, theta is equals to n pi, और यहाँ पे अल्फा तो जीरो है, ठीक है। वही जो है व्यापक रूप जो ट्रिग्नोमेट्री में लगता है उसी का यूज यहाँ पे करेंगे। तो ये हो जाएगा m pi is equals to n pi, और यहाँ से हो जाएगा m is equals to n, क्या है, m is equals to n हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो है m is equals to n हो जाएगा और यहाँ पे जो है हमें क्या मिल जाएगा, नेक्स्ट देखिए आगे, और यहाँ पे जब लैम्डा की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो है, lambda is equals to m square और एम की वैल्यू एन है, तो यहाँ से आपका ये भी हो जाएगा, ठीक है। M is equals to n है, सी टू यहाँ पे नोट इक्वल्स टू जीरो है, तो यहाँ से वाई एक्स क्या हो जाएगा, यहाँ से आपका हो जाएगा y x is equals to c sine m x, ठीक है। और यहाँ से y x is equals to हो जाएगा सी टू, एक कॉन्स्टेंट है, इसकी वैल्यू आप किसी तरीके से निकाल नहीं पा रहे हैं, इसका मतलब यहाँ पे ये हो जाएगा जो y x is equals to c two sine n x है और यहाँ से lambda is equals to m square है और एम की वैल्यू आपको अभी पता चल गई है कि यहाँ पे m is equals to n है, ठीक है। तो यहाँ से जो है एन की वैल्यू आपकी क्या करेगी, वन टू थ्री वेरी करेगी, ठीक है। तो यहाँ पे जो है ये जो lambda is equals to n square है ये आपकी क्या है, आइगन वैल्यू है, ठीक है। और उसके corresponding y x is equals to c sine n x ये आपका क्या है, आइगन फंक्शन है, ठीक है। अब केस थर्ड डिस्कस कर लेते हैं कि जब हमारी आइगन वैल्यू जीरो से छोटी होगी, मतलब नेगेटिव होगी, तो क्या कंडीशन, क्या इसके अंदर नॉन ट्रिवियल सोल्यूशन तब भी मिलेगा, ठीक है। तो ये क्वेश्चन होगा। अब यहाँ पे लैम्डा is equals to हम क्या ले लेते हैं, माइनस का एम स्क्वायर ले लेंगे और m not equals to zero हो जाएगा, ठीक है। तो जो इनिशियल इक्वेशन यहाँ पे थी क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, उसके अंदर जो है lambda is equals to minus m square हम पुट करेंगे, तो यहाँ से हो जाएगा d square y upon d x square minus m square into y is equals to zero. इसका एक्सिलरी इक्वेशन निकालेंगे d square minus m square is equals to zero और यहाँ से हो जाएगा d square is equals to m square, ठीक है। जब यहाँ पे d square is equals to m square हो जाएगा तो यहाँ से d is equals to plus minus m हो जाएगा। इसका जो सोल्यूशन होगा, दो डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यू आ रही है, वो भी रियल आ रही हैं, तो यहाँ से इसका सोल्यूशन सी वन ई की power m x plus c two e की पावर माइनस एम एक्स। अब कंडीशन इसलिए दिया जाता है ताकि हर एक के अंदर आपको कंडीशन देखनी होगी, क्योंकि यहाँ पे जो है सी वन सी टू का जो नेचर होगा वही डिसाइड करेगा कि नॉन ट्रिवियल मिलेगा या फिर ट्रिवियल सोल्यूशन मिलेगा, ठीक है।
तो ये बात आप ध्यान में रखेंगे और हमेशा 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 आपको ये पता होना चाहिए कि strum liouville problem से हमें क्या करना होता है, हमारा मकसद ही होता है कि नॉन ट्रिवियल सोल्यूशन को फाइंड आउट करना, ठीक है। तो यहाँ से आपको condition y zero is equals to zero, y pi is equals to zero, y zero is equals to zero मतलब ये है कि y की वैल्यू भी जीरो है और x is equals to zero इस इक्वेशन में पुट कर दीजिए, ठीक है। तो यहाँ से y of pi is equals to क्या हो जाएगा, सॉरी यहाँ से zero is equals to C one plus का सी टू, ठीक है, पहली कंडीशन रखेंगे तो यहाँ से C one is equals to minus का सी टू हो जाएगा, ठीक है। Y pi is equals to zero मतलब y इक्वल्स टू जीरो है और x is equals to pi है, इक्वेशन नंबर इसके अंदर फिर से पुट करेंगे और ये हो जाएगा zero is equals to minus का सी टू ई की power m pi plus C two e की पावर माइनस एम पाई, ठीक है। जीरो is equals to अब हम क्या कर लेते हैं, माइनस का सी टू कॉमन ले लेते हैं, तो ये हो जाएगा ई की पावर एम पाई माइनस ई की पावर माइनस एम पाई, ठीक है। फिर हमने इसको लेफ्ट साइड लेके आए और माइनस से बोथ साइड मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है। तो सी टू ई की power m pi minus e की power minus m pi is equals to zero और क्लियरली यहाँ पे ई की पावर एम पाई माइनस ई की पावर माइनस एम पाई, इसकी वैल्यू तो कभी जीरो नहीं हो सकती, ठीक है। जब ये जीरो नहीं होगा तो जीरो कौन होगा, दो नंबरों की प्रोडक्ट जीरो है तो सी टू जो कॉन्स्टेंट है इसे जीरो होना होगा, ठीक है। जब सी टू जीरो हो जाएगा, इसके अंदर देखेंगे सी टू की वैल्यू जीरो पुट करेंगे इस इक्वेशन में, तो यहाँ से जो है आपको क्या मिल जाएगा, सी वन की वैल्यू भी जीरो मिल जाएगी। सी वन जीरो है, सी टू जीरो है, इस इक्वेशन में फिर से पुट करेंगे y x is equals to zero मिल जाएगा, जो कि एक ट्रिवियल सोल्यूशन होता है। और हमारा मकसद क्या होता है, नॉन ट्रिवियल सोल्यूशन को फाइंड आउट करना, ठीक है। तो यहाँ पे आपका हो जाएगा। और क्लियरली यदि हम देखें तो यहाँ से जो है जब m is equals to n होगा, that means lambda is equals to n square, ये हमारी आइगन वैल्यू रिप्रेजेंट करेगी, जो इसका करस्पॉन्डिंग आइगन फंक्शन होगा वो c two sine n x हो जाएगा और एन की वैल्यू वन टू थ्री वेरी करेगी, ठीक है। ये हमारा रिक्वायर्ड आंसर आएगा, ठीक है। और तीनों केस, हर एक क्वेश्चन में आपको तीनों केस डिस्कस करना होगा। इसी तरीके से चलिए एक क्वेश्चन और हम डिस्कस कर देते हैं। Question number second, question number second कहता है d two y by d x two plus lambda into y is equals to zero और वाई is equals to क्या है यहाँ पे, y zero is equals to यहाँ पे हमारा जीरो है और y two pi is equals to zero है, ठीक है। तो ये हो जाएगा। अब यहाँ पे तीन केसेस अराइव होंगे, केस फर्स्ट, केस सेकंड और केस थर्ड। केस फर्स्ट के अंदर lambda is equals to zero होगा, केस सेकंड के अंदर lambda is greater than zero होगा, केस थर्ड के अंदर lambda is less than zero. तीन कंडीशन ये आपकी हो जाएगी, ठीक है। और तीन कंडीशन के बिहाफ पे जो भी डिसाइड होगा वो नॉन ट्रिवियल सोल्यूशन किस में मिलेगा और किस में नहीं होगा, ये क्वेश्चन के अकॉर्डिंग बताया जाता है, ठीक है। और यहाँ पे कंडीशन इसलिए दी जाती है ताकि हम चेक कर सकें कि किस केस के अंदर हमें नॉन ट्रिवियल सोल्यूशन मिल रहा है, और हमारा मकसद ही यही होता है कि नॉन ट्रिवियल सोल्यूशन निकालना, ठीक है। केस फर्स्ट देख लेते हैं। किसी किसी क्वेश्चन में लैम्डा इक्वल्स टू जीरो पे उसके पास आइगन वैल्यू और आइगन फंक्शन हो जाता है और बहुत सारे क्वेश्चन में नहीं होता है, ठीक है। इसलिए तीनों केस आपको डिस्कस करना होगा अगर आपके सामने क्वेश्चन इस तरीके से रिप्रेजेंट है तो, ठीक है।
यहाँ पे case first lambda is equals to zero करेंगे तो यहाँ से जो है ये जो इक्वेशन है इक्वेशन नंबर फर्स्ट ये रिड्यूस हो जाएगी d two y by d x two is equals to zero, ठीक है। इसके अंदर रिड्यूस हो जाएगी और यहाँ पे जो है m sorry d square is equals to zero करें या फिर एम नहीं है तो चलिए यहाँ पे कर लेते हैं जीरो, ठीक है। M is equals to zero zero दो आइगन वैल्यू है और रिपीट कर रही है तो इसका जो फंक्शन होगा y x is equals to c one plus c two x, ठीक है। Condition y zero is equals to zero, y two pi is equals to zero और यहाँ पे y zero is equals to zero मतलब x is equals to zero और y is equals to zero, तो इस इक्वेशन नंबर सेकंड में जब पुट करेंगे वैल्यू तो c one is equals to zero मिल जाएगा। Y of two pi is equals to zero equation number second में पुट करेंगे that means y is equals to zero और x is equals to two pi, तो ये जो है रिड्यूस हो जाएगा zero is equals to c one plus c two into two pi और क्लियरली यहाँ पे जो है सी वन की वैल्यू जीरो है तो इसके अंदर फिर से जीरो रख देंगे और यहाँ पे जो है c two into two pi is equals to zero, दो नंबरों की प्रोडक्ट जीरो है और जो टू पाई है ये तो कभी जीरो हो नहीं सकता, इसका मतलब सी टू की मजबूरी है, इसे ही जीरो होना होगा, ठीक है। सी वन जीरो हो जाएगा, सी टू जीरो हो जाएगा। यहाँ पे y x is equals to zero है जो कि एक कैसा सोल्यूशन है, ट्रिवियल सोल्यूशन है और ट्रिवियल हमें जरूरत नहीं है, ठीक है। तो केस फर्स्ट जो है मीनिंगलेस रहा। Case second lambda is greater than zero और lambda is equals to m square और क्लियरली यहाँ पे ये मेंशन करना होगा कि जो एम है वो नोट इक्वल्स टू जीरो है, क्योंकि केस फर्स्ट में m is equals to zero, lambda is equals to zero, m is equals to zero पे तो केस डिस्कस कर दिया गया है, ठीक है, इसलिए यहाँ पे नॉन जीरो लेना आपको पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो है इक्वेशन नंबर जो फर्स्ट में पुट करेंगे lambda is equals to m square, तो ये रिड्यूस हो जाएगा d two y by d x two plus m square into y is equals to zero, y zero is equals to zero condition है, y two pi is equals to zero, ठीक है। ये आपकी जो है बाउंड्री कंडीशन। अब यहाँ पे जो है ऑक्सिलरी इक्वेशन क्या है, d two plus m square is equals to zero और यहाँ पे d square is equals to minus का एम स्क्वायर। अब यहाँ से जो इसकी क्या आ रही है, इमेजिनरी वैल्यू आ रही है, ठीक है, इमेजिनरी रूट्स आ रहे हैं, तो इसका सोल्यूशन कैसे लिखा जाएगा, c one cos m x plus c two sine m x, ठीक है। इस तरीके से इसका सोल्यूशन लिख दिया जाएगा। कंडीशन की हेल्प से सी वन सी टू की वैल्यू निकाल दी जाएगी और उसके बिहाफ पे डिसाइड होगा कौन आइगन वैल्यू आइगन फंक्शन बनेगा, ठीक है। तो यहाँ पे zero G y zero is equals to zero condition इस इक्वेशन नंबर थर्ड में पुट करेंगे, y is equals to zero और x is equals to zero, तो यहाँ से zero is equals to c one plus c two into zero, तो यहाँ से clearly c one is equals to zero आ जाएगा, ठीक है। Y of two pi is equals to zero, तो यहाँ से जो है वाई की वैल्यू जीरो है और x is equals to two pi है, इक्वेशन नंबर थर्ड में पुट कीजिए तो ये हो जाएगा zero is equals to zero plus c two into sine two m pi और क्लियरली सी टू और sine two m pi is equals to zero, इसका मतलब दो नंबरों की प्रोडक्ट जीरो है, दोनों में से कोई ना कोई जीरो रहा होगा, इसका मतलब सी टू तो जीरो है नहीं, यही जीरो है, ठीक है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो है अगर हम m is equals to one लेंगे, sine two pi sine three pi कितने भी पाई हो वैल्यू तो जीरो आएगी, इसलिए ये तो जीरो नहीं होगा और इसे ही जीरो होना होगा, ठीक है। और यहाँ से sine two m pi is equals to sine n pi, अब यहाँ पे जो है साइन साइन कैंसिल आउट हो जाएगा इनवर्स लेकर के, और two m pi is equals to n pi और एम इज इक्वल्स टू आपको एन बाई टू मिल जाएगा। और clearly lambda is equals to m square था और यहाँ पे जो है एम की वैल्यू आपको क्या मिल रही है, एन बाई टू मिल रही है, एन बाई टू का होल रेज टू पावर टू। और यहाँ से जो है आपका जो आइगन फंक्शन है ये सी वन तो जीरो है, सी टू हमें मिल रहा है तो ये सी टू का एज इट इज रखेंगे और साइन एम के प्लेस पे क्या रखेंगे, एन बाई टू और एक्स है तो एक्स ऑलरेडी है तो इसको हम रख देंगे। तो यहाँ से वाई इज इक्वल्स टू, यहाँ पे सी टू के प्लेस पे हम कोई भी सा भी कांस्टेंट ले सकते हैं, तो यहाँ पे हमने ए रख दिया है, ठीक है। सी टू रखते तो भी कोई दिक्कत नहीं थी, ठीक है। A sine n x upon two हो जाएगा और इसके करस्पॉन्डिंग जो आइगन वैल्यू है वो lambda is equals to n square by four है और clearly n is equals to यहाँ पे क्या करेगा, वन टू थ्री वेरी करेगा, ठीक है, one two three up to so one. Okay, case third, case third जब नेगेटिव हो जाएगी इसकी आइगन वैल्यू तो क्या इसका आइगन फंक्शन मिलेगा या नहीं मिलेगा, ठीक है। और लैम्डा जब लेस देन जीरो है, lambda is equals to minus m square, m not equals to zero, तो ये हो जाएगा d square y upon d x square minus m square into y is equals to zero. ये वैल्यू जब इक्वेशन नंबर फर्स्ट में रखेंगे तो ये रिड्यूस होके ये आएगा। इसका auxiliary equation d square minus m square is equals to zero और ये हो जाएगा d is equals to plus minus m, ठीक है। और डी is equals to जब हमें प्लस माइनस का एम मिलेगा तो यहाँ पे जो है इसका सोल्यूशन कैसे लिखा जाएगा, y x is equals to c one e की power m x plus c two e की पावर माइनस एम एक्स। ये हम बना देते हैं इक्वेशन नंबर फोर्थ। और यहाँ पे जो कंडीशन दी थी क्वेश्चन नंबर सेकंड में y zero is equals to zero और y two pi is equals to zero, zero is equals to c one plus c two, c one की वैल्यू माइनस का सी टू, और क्लियरली जब यहाँ पे y two pi is equals to zero equation number fourth में रखेंगे तो ये इस तरीके से हो जाएगा। और यहाँ पे इसको लेफ्ट साइड में लेके आएंगे तो ये हो जाएगा। और यहाँ पे क्लियरली ये वैल्यू हमारे नोट इक्वल्स टू जीरो है तो इसका मतलब ये क्या हो जाएगा, जब ये नॉन जीरो है तो इसका मतलब सी टू ही जीरो है, सी टू जीरो है तो इसमें वैल्यू पुट करेंगे तो सी वन भी जीरो आ जाएगा, ठीक है। सी वन जीरो आ गया हमारा, सी टू जीरो आ गया। अब यहाँ से y x is equals to क्या हो जाएगा, जीरो, जब इक्वेशन नंबर फोर्थ में रखेंगे तब, ठीक है। तो यहाँ से जो है जब इसके अंदर सी वन भी जीरो सी टू भी जीरो तो y x is equals to clearly zero हो जाएगा, मतलब ट्रिवियल सोल्यूशन मिल रहा है जब इसकी लैम्डा लेस देन जीरो लेते हैं तो। और लैम्डा is equals to अगर जीरो ले रहे हैं उसके अंदर भी ट्रिवियल सोल्यूशन मिल रहा है। केस सेकंड में हमें सोल्यूशन मिल रहा है, उसके करस्पॉन्डिंग जो आइगन वैल्यू है जो सोल्यूशन मिल रहा है, आइगन वैल्यू उसकी एन स्क्वायर बाई फोर है, n varying from one two three, मतलब ये वन बाई फोर और four by four that means one, और यहाँ पे नाइन बाई फोर, ये सभी इसके आइगन वैल्यू होंगे। इसके जो आइगन फंक्शन होगा ये हो जाएगा y x is equals to a sine n x upon two, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेकंड का जो आइगन वैल्यू है वो ये हो जाएगा और जो आइगन फंक्शन है उसके करस्पॉन्डिंग वो ये हो जाएगा, ठीक है। सिमिलरली क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में दिखाते हैं आपको। क्वेश्चन नंबर जो फर्स्ट है इसके अंदर जो है आपको यहाँ पे जो है केस सेकेंड में तो कोई, सॉरी केस थर्ड में कोई रिस्पॉन्स नहीं मिलता है, केस फर्स्ट में भी नहीं है। और यहाँ पे जो इसका आइगन वैल्यू है वो m lambda is equals to n square है, दैट मीन्स वन है, फोर है, एन की वैल्यू बढ़ाते जाएंगे, ये वैल्यू आइगन वैल्यू निकाली जाएगी और उसके करस्पॉन्डिंग एन की वैल्यू इसके अंदर पुट करेंगे तो वो आइगन फंक्शन को रिप्रेजेंट करता रहेगा, ठीक है। आइगन वैल्यू और आइगन फंक्शन इस तरीके से आप strum Liouville boundary value problem की हेल्प से तीन केसेस अराइव करके non trivial solution find out करके आइगन वैल्यू और आइगन फंक्शन इजी वे में बता सकते हैं, ठीक है। तो यदि आपने इस तरीके से जो दोनों क्वेश्चन हमने आपको समझाए हैं उन दोनों को अगर आपने अच्छी तरीके से स्टडी कर लिया है, अगर आपको समझ में आ गया है तो आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कि कितना परसेंट आपको समझ में आया है। और यहाँ पे यदि स्टूडेंट्स स्टूडेंट्स चैनल पे आप पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए, सेशन पसंद आया हो सेशन को लाइक कर दीजिए। Okay, thank you so much. मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Okay, thank you so much.